नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्नावली श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज है 9 अप्रैल 2020 और आज के प्रश्न हमारे किन मुद्दों पर आधारित हैं, आइए सबसे पहले एक नज़र डालते हैं। जानेंगे पहले प्रश्न में कि किस चिड़ियाघर में बाघ कोविड 19 से संक्रमित पाया गया है। दूसरे प्रश्न में हम बात करेंगे स्वास्थ्य कर्मियों के आने जाने के लिए सहयोग के लिए किससे समझौता किया गया है। कोविड 19 हेतु hacking the crisis India online hackathon के बारे में बात करेंगे तीसरे प्रश्न में। वहीं चौथे प्रश्न में जानेंगे गुरुद्वारे पर आतंकी हमले की जांच किस राष्ट्रीय एजेंसी को सौंपी गई है। पांचवा प्रश्न आधारित होगा नवंबर 2021 में एशियाई युवा खेलों के तीसरे संस्करण के आयोजन पर। छठे प्रश्न में हम बात करेंगे कोविड 19 से लड़ने के लिए कवच नामक केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई है। सातवें प्रश्न में जानेंगे कि पेटा इंडिया ने किसे हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से नवाजा है। आठवां प्रश्न आधारित होगा Naismith Memorial basketball hall of fame पर। नौवें प्रश्न में जानेंगे कि कौन सा हॉस्पिटल कोविड 19 हेतु अस्पताल के रूप में कार्य करेगा जिसमें 300 बेड एवं आइसोलेशन वार्ड होंगे। और इस सेगमेंट के अंतिम प्रश्न में हम जानेंगे कि भारत और किस देश ने राजनयिक संबंधों के 70 वर्ष पूर्ण कर लिए हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में चिड़ियाघर में बाघ कोविड 19 से संक्रमित पाया गया? हमारे पास ऑप्शन है चीन, अमेरिका, भारत या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है अमेरिका। अमेरिका में न्यूयॉर्क के ब्रोंक्स चिड़ियाघर में एक बाघ कोविड 19 से संक्रमित पाया गया। किसी पशु में कोविड 19 के संक्रमण का यह पहला मामला है। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने किसके साथ सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा में लगे स्वास्थ्य कर्मियों के आने जाने के सहयोग के लिए समझौता किया है? हमारे पास ऑप्शन है Ola cab, Meru cab, Uber cab और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर है वो है सी, ऊबर कैब। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने ऊबर कैब के साथ सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा में लगे स्वास्थ्य कर्मियों के आने जाने के सहयोग के लिए समझौता किया है। इस समझौते के अंतर्गत ऊबर ऊबर मेडिक के माध्यम से कोविड 19 रोगियों के उपचार में लगे स्वास्थ्य कर्मियों को परिवहन सेवा प्रदान करेगा। हमारा तीसरा प्रश्न है, किस मंत्रालय ने कोविड 19 महामारी के लिए समाधान खोजने के लिए hacking the crisis India online hackathon launch की है? हमारे पास ऑप्शन है इलेक्ट्रॉनिक्स व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इलेक्ट्रॉनिक्स व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने कोविड 19 महामारी के लिए समाधान खोजने के लिए hacking the crisis India online hackathon launch की है। इस हैकथॉन का आयोजन हैक द कॉज इंडिया और फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन पुणे द्वारा किया जा रहा है। इस हैकथॉन में 48 घंटे में 2000 से अधिक टीमें और 15,000 प्रतिभागी भाग लेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान के किस शहर में स्थित गुरुद्वारे पर हुए आतंकी हमले की जांच राष्ट्रीय जांच एजेंसी करेगी? हमारे पास ऑप्शन है कंधार, काबुल, हेरात या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है काबुल। अफगानिस्तान के काबुल शहर में स्थित गुरुद्वारे पर हुए आतंकी हमले की जांच राष्ट्रीय एजेंसी करेगी। यह पहली बार है जब भारतीय जांच एजेंसी विदेशी धरती पर हुए आतंकी हमले की पड़ताल करेगी। पिछले साल भारत सरकार ने एनआईए एक्ट में संशोधन करते हुए आतंकवाद से संबंधित मामले जो देश या विदेश में हों तथा देश हित से जुड़े हों, उनकी जांच करने का अधिकार एनआईए को प्रदान किया था। हमारा अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 में एशियाई युवा खेलों के तीसरे संस्करण का आयोजन किस देश में किया जाएगा? हमारे पास ऑप्शन है जापान, भारत, चीन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सी, चीन। नवंबर 2021 में एशियाई युवा खेलों के तीसरे संस्करण का आयोजन चीन में किया जाएगा। पहले एशियाई युवा खेल 2011 में सिंगापुर और दूसरे एशियाई युवा खेल साल 2013 में नानजिंग में हुए थे। श्रीलंका में साल 2017 में होने वाले खेल टाल दिए गए थे। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वैश्विक महामारी कोविड 19 से लड़ने के लिए कवच नामक केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई है। इसमें डब्ल्यू का क्या अर्थ है? हमारे पास ऑप्शन है वार, वॉरियर, वर्ल्ड या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, वार। भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा वैश्विक महामारी कोविड 19 से लड़ने के लिए कवच नामक केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई है। इसमें डब्ल्यू का अर्थ वार है। इसका पूर्ण रूप central for augmenting war with COVID 19 health crisis है। Society for innovation and entrepreneurship IIT Bombay में छप्पन करोड़ रुपए की कुल लागत से रैपिड रिस्पांस सेंटर कवच स्थापित किया गया है। इसे नवोन्मेषों तथा स्टार्टअप की खोज करने, मूल्यांकन करने एवं सहायता करने के लिए स्थापित किया गया है। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में पेटा इंडिया ने किस राज्य के मुख्यमंत्री को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया है? हमारे पास ऑप्शन है कर्नाटक, ओडिशा, पश्चिम बंगाल या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, ओडिशा। पेटा इंडिया ने ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया है।
उन्हें कोविड 19 वैश्विक महामारी के चलते लॉकडाउन के दौरान ओडिशा में सामुदायिक पशुओं को खाना खिलाने के लिए राशि आवंटित करने के लिए Peoples for the Ethical Treatment of Animals PETA द्वारा सम्मानित किया गया। पेटा पशुओं के साथ नैतिक व्यवहार के पक्षधर आधारित लोगों का एक पशु आधिकारिक संगठन है। इसका मुख्यालय यूएसए के वर्जीनिया के नॉरफॉक में स्थित है। इसकी स्थापना 22 मार्च 2080 को हुई थी। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस दिवंगत खिलाड़ी को अमेरिका में Naismith Memorial Basketball Hall of the Fame में शामिल किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है Kobe Zecker, M Mary Zakaria, Kobe Bryant या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, कोबे ब्रायंट। दिवंगत खिलाड़ी कोबे ब्रायंट को अमेरिका में Naismith Memorial Basketball Hall of the Fame में शामिल किया गया है। Naismith Memorial Basketball Hall of the Fame में इस साल नौ लोगों को शामिल किया गया। कोबे ब्रायंट की इस साल 26 जनवरी को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। उनके रहते हुए लॉस एंजल्स लेकर्स पांच बार एनबीए चैंपियंस बना था। वे नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन में लॉस एंजल्स लेकर्स के लिए लगातार 20 साल खेल खेले थे। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कोविड 19 समर्पित अस्पताल के रूप में कार्य करेगा जिसमें 300 बेड आइसोलेशन वार्ड होंगे? हमारे पास ऑप्शन है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान झज्जर, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान पटना, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान झज्जर। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान झज्जर कोविड 19 समर्पित हॉस्पिटल के रूप में कार्य करेगा जिसमें 300 बेड और आइसोलेशन वार्ड होंगे। यहाँ 24 घंटे सातों दिन कोविड 19 रोगियों की देखभाल को सुनिश्चित किया जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत और किस देश ने राजनयिक संबंधों के 70 वर्ष पूर्ण कर लिए हैं? हमारे पास ऑप्शन है चीन, अमेरिका, जापान और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है चीन। भारत और चीन ने राजनयिक संबंधों के 70 वर्ष पूर्ण कर लिए हैं। 1 अप्रैल 2050 को भारत एशिया में चीन के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला पहला गैर साम्यवादी देश बना था। तो ये थे आज के हमारे समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न। मिलते हैं कल नए 10 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।